हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और ये सीरीज हमने स्टार्ट करी, इसका नाम है वन शॉट में पूरा टॉपिक को हम एक्सप्लेन करते हैं। आज मैं आपके सामने Vector Space बताने वाला हूं। इसमें अगर आप CSIR NET, GATE, IIT JAM या आप अपना ग्रेजुएशन कर रहे हैं, यार ये जो छोटे छोटे कंसेप्ट्स होते हैं बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं और ये स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आते। तो आज मैं आपके सामने Vector Space के बारे में बताना चाहता हूँ। ये सीरीज मैंने स्टार्ट करी है, इस सीरीज के अंदर हम क्या कर रहे हैं, ऑल अबाउट द टॉपिक। तो Vector Space के बारे में पूरी जानकारी आपको मिलेगी। इसमें मैं बताना चाहता हूं कि Vector Space होता क्या है। इससे पहले हमें थोड़ा समझने की जरूरत है और वो होता है सबसे पहले ग्रुप का कंसेप्ट। ग्रुप से फिर आता है रिंग का कंसेप्ट, रिंग के बाद आता है हमारे पास फील्ड का कंसेप्ट, और फील्ड के ऊपर एक सेट डिफाइन होता है जो कि पर्टिकुलर कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। तो यार वो जो सेट होता है वो उस फील्ड पे Vector Space कहलाता है, राइट। तो हमारे पास थोड़ा सा फील्ड का कंसेप्ट भी समझना जरूरी होता है। इसमें बताना चाह रहा हूं कि रिंग और फील्ड और ग्रुप पे मैंने बहुत अच्छे वीडियो अपलोड कर रखे हैं, तो यार IT पे जाके आप देख सकते हैं। सुन, सबसे पहले बताऊंगा मैं इंटरनल कंपोजिशन क्या होता है। अगर किसी सेट में से दो एलिमेंट लें और उस पर ऑपरेशन लगाएं और वापस उसी में आ जाए तो यार वो इंटरनल कंपोजिशन कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपके सामने नेचुरल नंबर का एक सेट लूं, है ना, और इस नेचुरल नंबर पे अगर हम यहां पे बात करें कि वन और टू लिया और वन और टू पे मैंने प्लस किया, ऑब्वियसली इसी के अंदर आएगा। अगर वन और टू को मैंने मल्टीप्लाई किया तो भी इसी में आएगा, मतलब प्लस और मल्टीप्लीकेशन यहां पे क्या होगा, सुन एक इंटरनल कंपोजिशन होगा। अब बात करेंगे सुन एक्सटर्नल कंपोजिशन। अगर हमारे पास एक एलिमेंट हम वी से लें, एक एलिमेंट हम एफ से लें और दोनों का अगर हम प्रोडक्ट करें, मतलब ऑपरेशन लगाएं और ऑपरेशन लगाने पर वो वी में चला जाए तो यार वो हमारे पास क्या कहलाता है, सुन एक्सटर्नल कंपोजिशन कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बोलूं कि सी और आर दे रखा है, है ना, मतलब ऐसा हमारे पास एक गिवन है। अगर मैं एक एलिमेंट यहां से रियल नंबर लेता हूं, मान लीजिए रूट टू लिया और यहां से मैंने कॉम्प्लेक्स नंबर लिया आयोटा, अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं तो यार ये सी में आना चाहिए, मतलब इस वी वाले, ये वी वाला सेट है, सी में आना चाहिए। अगर इसमें आता है, बिल्कुल आता है, तो यार ये हमारे पास क्या होगा, एक्सटर्नल कंपोजिशन हो जाएगा। पर सुन अगर मैं थोड़ा सा यहाँ पे यू कर दूं कि यार यहाँ पे मैं आपको बोलूं कि आर ओवर सी कर दूं यहाँ पे, और यहाँ पे मैं लूं आयोटा और यहाँ से मैं लूं रूट थ्री, और अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं तो ऑब्वियसली ये आर में नहीं आता है, मतलब ये एक्सटर्नल कंपोजिशन नहीं होगा। मतलब हमारे पास वी ओवर एफ अगर Vector Space होता है तो यार ये हमारे पास एफ का एलिमेंट लेंगे, मान लीजिए अल्फा, यहां से हमने एक एलिमेंट लिया we one, अगर इन दोनों का प्रोडक्ट करें तो किसमें आना चाहिए, वी में आना चाहिए। अगर ऐसा हो जाता है तो वो हमारे पास क्या कहलाता है, सुन एक्सटर्नल कंपोजिशन कहलाता है। जैसे हम इनमें देख सकते हैं यहाँ पे कि अगर हम कोई भी एलिमेंट are से लें और यहाँ से आर से लें तो हम जानते हैं इसका प्रोडक्ट are में आएगा, मतलब ये एक्सटर्नल कंपोजिशन होगा। इसमें इसी टाइप से यहाँ पे भी होगा, पर यहाँ पे नहीं होगा, राइट। इसी टाइप से अगर आर ओवर क्यू देखें तो यार यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा। कुल मिला के जो बाहर वाला सेट है वो अंदर वाले से बड़ा होना चाहिए, है ना, मतलब बाहर में बड़ा होना चाहिए, अंदर में छोटा होना चाहिए, तो ऑब्वियसली बाहर वाले में वो चला जाएगा, राइट। इसी टाइप से अगर देखेंगे तो सी आर ओवर क्यू, सुनिए बाहर वाला जो है छोटा है अंदर वाले से, राइट, इसलिए ये हमारे पास एक्सटर्नल कंपोजिशन सेटिस्फाई नहीं करेगा, ये कर जाएगा। सुन ये बड़ा होता है है ना, तो बड़ा अंदर है, बड़ा बाहर आना चाहिए। Q root two is greater than Q, तो आप देख रहे हो सुन ये हमारे पास एक्सटर्नल कंपोजिशन नहीं होगा, सुन ये हो जाएगा, बड़ा या बराबर होगा तो हो जाएगा, राइट। तो ये आपको समझने की जरूरत है। इसमें बात करेंगे Vector space होता क्या है। तो यार हमारे पास वी जो वी ओवर एफ हमारे पास Vector space डिफाइन होता है, जहां पर एफ हमारे पास फील्ड होता है और जो वी होता है ये सेट हमारे पास यहां पे क्या होना चाहिए सुन, वी प्लस में अबिलियन ग्रुप होना चाहिए। और इसमें यहाँ पे हमारे पास एक यूनिटी वाली कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए कि जो फील्ड में हमारे पास मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी वैसे भी होती है, तो अगर हम यहाँ पे एक एलिमेंट, यहाँ से हम एक एलिमेंट लें, यहाँ से हम एलिमेंट यू लें और वन डॉट यू अगर यू के बराबर आ जाता है, है ना, ऑब्वियसली आता ही है, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है। इसमें बाकी और भी कंडीशन होती है जो कि स्केलर मल्टीप्लिकेशन वाली होती है और डिस्ट्रीब्यूशन वाली होती है, तो यार वो आप आईटे पे जाके देख लेना। Vector space की मैंने पूरी परिभाषा वहां पे समझा रखी। मैं तो आज आपके सामने बताऊंगा कौन Vector space होता है और कौन नहीं होता और एक्चुअली होता क्या चीज, राइट, ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं। So the element of F are known as a scalar, और जो वी के एलिमेंट होते हैं वो हमारे पास क्या होता है सुन, वेक्टर होता है। नॉर्मली अगर किसी को भी Vector space प्रूव करना है तो यार तीन चीजें अगर आपको ध्यान देने की जरूरत है। एक तो उसके अंदर जीरो होना जरूरी है ना, मतलब एडिटिव आइडेंटिटी होना अति आवश्यक है, है ना, क्योंकि वी प्लस हमारे पास क्या होगा, अबिलियन ग्रुप होगा, तो उसमें जीरो होना चाहिए, उससे हमें पता पड़ जाएगा। दूसरा, जो भी हमारे पास वी प्लस सेट बनेगा, जो भी हमारे पास Vector space बन रहा है, उसमें हमारे पास यहाँ पे क्लोजर प्रॉपर्टी होनी चाहिए। अगर दो एलिमेंट लें तो दोनों उसके अंदर आ जाने चाहिए, और एक हमारे पास यूनिटी। अगर ये तीन कंडीशन अगर आप चेक करेंगे, तीनों कंडीशन आपका यहाँ पे हो जाएगा कि वो Vector space है या नहीं है, बाकी को देखने की आवश्यकता नहीं है, राइट। तो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कौन कौन Vector space होता है और कौन कौन नहीं होता। जैसे ये हमारे पास हो रहा है ना, सुनिए एन टपल होता है, आर एन और R, C N over C, है ना, इसके अंदर हमारे पास एन टपल्स होते हैं, मतलब इस टाइप के हमारे पास यहाँ पे होते हैं। अगर मैं आपके सामने बोलूँ कि आर टू ओवर आर, तो इसमें हमारे पास जो एलिमेंट होंगे वो कैसे होंगे सुन, एक्स वाई टाइप के एलिमेंट होंगे, राइट। अगर मैं बोलूँ आर थ्री आर, क्या बोलूँ यहाँ पे <clears throat> आर थ्री आर लूँ तो सुन यहाँ पे आएगा एक्स वाई जेड। तो सुन ये Vector space की सभी कंडीशन को पूरा करेगा। जीरो जीरो भी इसके अंदर है क्योंकि रियल नंबर, ये एक्स वाई जेड जो होंगे हमारे पास कहां से आएंगे सुन, आर से आएंगे, राइट। तो हम जानते हैं जीरो जीरो भी इसके अंदर आएगा। अब हम जानते हैं कि सुन आर थ्री प्लस जो होगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा, अबिलियन ग्रुप भी हो जाएगा। देन हमारे पास यहाँ पे जितनी भी डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर्टीज होती है वो भी यहाँ पे क्या हो जाती है, सेटिस्फाई हो जाती है। प्लस यहाँ पे हमारे पास यूनिटी भी होती है, तो वन डॉट यू जो है वो भी हमारे पास यू के बराबर आ जाएगा। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा सुन, Vector space हो जाएगा, राइट। अब बात करेंगे सुन मैट्रिक्स के बारे में कि यार मैट्रिक्स में किस केस में वो Vector space बनता है। तो सुन मैं बताना चाह रहा हूं यहाँ पे हमारे पास जो एलिमेंट आएंगे वो कैसे आएंगे, ए बी सी डी, है ना। और यहाँ पे जो ये ए बी सी डी जो एलिमेंट आते हैं ये किसी न किसी हमारे पास सेट्स आएंगे। तो मान लीजिए अगर ये हमारे पास किससे आ रहा है, क्यू से आ रहा है, राइट। और जो हमारे पास फील्ड है वो हमारे पास क्या दे रखा है सुन, आर दे रखा है, राइट। ये हमारे पास कोई सेट दे रखा है और ये हमारे पास Vector space आ रहा है वी ओवर आर आर, राइट, है ना। इसको हम इस तरह से यहाँ पे डिफाइन करें, जहां पर ये जो मैट्रिक्स है ये हमारे पास टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है एंड सुन ए बी सी डी हमारे पास क्या आ रहा है, क्यू से आ रहा है। तो आप देख रहे हो सुन यहाँ पे जो एलिमेंट है ये क्यू से आ रहा है, मतलब हमारे पास जो वी है ये क्यू है और फील्ड हमारे पास आर है। तो सुन क्यू ओवर आर ये हमारे पास यहाँ पे Vector space नहीं बनेगा क्योंकि यहाँ पे एक्सटर्नल कंपोजिशन की जो प्रॉपर्टी होती है वो सेटिस्फाई नहीं होती है। अगर हमारे पास यहाँ पे एलिमेंट क्यू से ना आके हमारे पास यहाँ से आर से आ जाए, क्या आ जाए सुन, आर से आ जाए तो यार ये आर ओवर आर हमारे पास क्या हो जाएगा, Vector space बन जाएगा, राइट। अगर हमारे पास यहाँ पे ये आर से आ रहा है और ये अगर यहाँ से क्यू से आ रहा है तो आर ओवर क्यू भी हमारे पास Vector space. तो ये ध्यान देने की जरूरत है, छोटी छोटी चीजें आपको समझने की जरूरत है। सुन बात करेंगे v is equal to R x। सुन ये हमारे पास इनफाइनाइट डायमेंशनल Vector space होता है, इसके अंदर हमारे पास इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट होते हैं, क्योंकि हमारे पास जो पॉलीनोमियल होती है वो इनफाइनाइट डिग्री की पॉलीनोमियल होती है, और ये हमारे पास एक Vector space बनाता है जिसके अंदर अगर हम बात करें यहाँ पे तो हमारे पास जो एलिमेंट होते हैं वो किस टाइप के होते हैं। अगर आप बात करेंगे यहाँ पे A zero, A one x, A two x square, A three x cube, right, इस तरह से हमारे पास चलता रहेगा अप टू इनफाइनाइट, राइट। अब यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है कि अगर हमारे पास यहाँ पे फील्ड जो आ रहा है वो हमारे पास आर आ रहा है, कोई आपसे बोले कि ए आई जितने भी हैं वो सब क्यू से आ रहे हैं, राइट, अगर ऐसा आ जाए तो यार ये Vector space नहीं बनेगा, क्योंकि अल्टीमेटली ये हमारे पास क्या आ रहा है, क्यू से आ रहा है और फील्ड हमारे पास आ रहा है, तो क्यू और आर टाइप का हो जाएगा, राइट। सो ये Vector space नहीं होगा। पर स्टूडेंट बताना चाहता हूं कि अगर हमारे पास जितने भी कोफिशिएंट्स इस पॉलिनोमियल के हैं, अगर वो हमारे पास कहां से आ रहे हैं सुन, आर से आ रहे हैं, और यार ये भी हमारे पास आ रहे हैं, तो आर और आर हमारे पास क्या हो जाएगा, वेक्टर। तो जब भी आपको Vector space दिया जाए तो ये ध्यान देने की जरूरत है कि हमारे पास जो कोफिशिएंट्स, जो वी का सेट है, है ना, वो हमेशा बड़ा होना चाहिए उसके फील्ड से या बराबर होना चाहिए, राइट, ये समझने की जरूरत है, क्लियर, ये होता है। इसमें एक और हमारे पास होता है that is polynomial of एटली, एक और हमारे पास होता है polynomial of at most degree n, है ना, वो भी हमेशा क्या होता है, एक Vector space बनाता है ना। उस वाले केस में हमारे पास जैसे आपसे बोला जाए कि at most three degree polynomial, right, at most four degree polynomial, तो हमारे पास वो सभी पॉलिनोमियल का सेट होगा जिसके अंदर डिग्री जो होगी वो क्या होगी, तीन या तीन से छोटी होगी, अगर एटमोस्ट डिग्री थ्री होगी, है ना। अब एग्जैक्टली थ्री डिग्री कभी पॉलिनोमियल नहीं बनाता, क्योंकि यहाँ पे क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं होगी। अगर मैं आपसे बोलूँ कि exactly three degree polynomial vector space क्यों नहीं बनता, राइट, है ना, जैसे मैं आपसे बोलूँ कि v is equal to यहाँ पे बोल दिया जाए आर थ्री एक्स, है ना, और यहाँ पे जो है एग्जैक्टली थ्री डिग्री पॉलिनोमियल बोला गया है ना, ये वैसे ये तो एटमोस्ट थ्री डिग्री दिखाता है, पर अगर आपसे बोला जाए कि एग्जैक्टली थ्री डिग्री पॉलिनोमियल है ना, तो ये Vector space क्यों नहीं होगा। जैसे मैं आपके सामने एक एलिमेंट लूँ, मान लीजिए एक एलिमेंट लूँ, वी वन ले लूँ यहाँ पे, है ना, ठीक है, ये ले लिया मैंने वन प्लस एक्स माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स क्यूब ले लीजिए, है ना, और दूसरा मैंने वी टू ले लिया जो कि आ रहा one plus x plus x square minus का एक्स क्यूब। तो हम अगर v one plus v two ले तो जैसे आप इसको मैं जोड़ूंगा तो सुन ये टर्म से ये टर्म कैंसिल हो रही है, ये टर्म से ये टर्म कैंसिल हो रही है, तो ये आएगा one plus x into two आ जाएगा। तो ये हमारे पास थ्री डिग्री पॉलिनोमियल नहीं आ रही है ना। अगर ये एटमोस्ट थ्री डिग्री होता तो ये, ये हमारे पास क्या है, एटमोस्ट थ्री मतलब थ्री और तीन से छोटी होनी चाहिए, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। सुन जो नेक्स्ट पॉइंट है वो हमारे पास है v is equal to f R to R where f is continuous function. सुन जितना भी हमारे पास आर टू आर में कंटिन्यूअस फंक्शन डिफाइन किए गए वो सब के सब हमारे पास यहाँ पे क्या बनाते हैं, Vector space बनाते हैं, जहां पर हमारे पास जो ऑपरेशन होता है वो क्या होता है, point wise addition and multiplication होता है, राइट। तो ये भी आपको ध्यान देने की जरूरत है। इसमें नेक्स्ट हमारे पास जो आता है वो होता है, अगर हमारे पास इस टाइप की कोई भी सीक्वेंस का कलेक्शन दे रखा है तो यार वो भी हमेशा का बनाता है, एक Vector space बनाता है, जहां पर हमारे पास यहाँ पे ऑपरेशन जो होता है वो क्या होता है, term wise addition and scalar मल्टीप्लिकेशन होता है, है ना। ऑब्वियसली यहाँ पे सभी कंडीशन को ये क्या करता है, सेटिस्फाई करता है। सो सो नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे V is equal to A B C D where A B C D belongs to R and F is equal to A A A where A belongs to R. इसमें ये Vector space नहीं बनाता है। अब आप बोलोगे सर हमारे पास ऐसी कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही जिससे Vector space नहीं बनेगा, तो इसमें मैं बताना चाह रहा हूं कि ये हमारे पास जो फील्ड है इसके अंदर जो यूनिटी होगी, है ना, यूनिटी हमारे पास क्या होती है इसमें मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, तो वो हमारे पास यहाँ पे क्या होगा इसमें one by two, one by two, one by two and one by two होगा, राइट। ये हमारे पास क्या होगा इसमें इसकी यूनिटी होगी और हम जानते हैं कि अगर इसके एलिमेंट को इसके साथ लिया जाए तो यार वापस हमारे पास क्या आना चाहिए, वी आना चाहिए। पर इसमें जब ए बी सी डी को one by two, one by two, one by two, one by two से मल्टीप्लाई करते हैं, अगर मैं आप देखें इसमें यहाँ पे इसकी जो यूनिटी है ना, ये आई हमारे पास ये है, है ना, तो इसकी जो यूनिटी है अगर मैं इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करूं, है ना, one by two, one by two और ये आएगा हमारे पास ए बी सी डी, तो सुनिए कभी भी हमारे पास वापस ए बी सी डी के बराबर नहीं होगा। तो सुनिए ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती, इसलिए हमारे पास Vector space नहीं होता है, राइट। नेक्स्ट बात करेंगे सुन हमारे पास यहाँ देखा X Y Z belongs to R three such that X Y Z belongs to alpha, तो सुन यहाँ पे ये Vector space तब होगा जब अल्फा की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाए सुन जीरो हो जाए। अगर अल्फा की वैल्यू यहाँ पे जीरो नहीं है तो ये कभी भी Vector space नहीं होगा, क्योंकि जीरो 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 यहाँ पे इसके अंदर नहीं आएगा, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। इसी टाइप से अगर हमारे पास ये दे रखा है कि x plus two y is equal to alpha and y plus z is equal to beta, आपसे बोला जा रहा है कि यार किस कंडीशन पे ये हमारे पास Vector space बनेगा। तो सुन यहाँ पे हमारे पास अल्फा और बीटा दोनों क्या होने चाहिए, जीरो होने चाहिए। अगर अल्फा और बीटा दोनों यहाँ पे क्या आएंगे सुन जीरो होंगे तो यार ये हमारे पास क्या जाएगा, Vector space होगा, नहीं तो ये Vector space नहीं बनेगा, राइट। ये आपको समझने की जरूरत है। सो नेक्स्ट बात करेंगे, जैसे ये हमारे पास होता है कि अल्टीमेटली मैट्रिक्स का ही सेट है और मैंने आपको बता चुका हूं इसके बारे में कि जो भी हमारे पास मैट्रिक्स के एलिमेंट आ रहे हैं, है ना, वो हमेशा क्या आने चाहिए, फील्ड से बड़े या बराबर सेट से आने चाहिए, राइट। तो ये Vector space बनता है, जैसे ये हमारे पास बन जाएगा, इसमें ये नहीं बनेगा क्योंकि हमारे पास जो फील्ड आ रहा है वो कौन सा आ रहा है, कॉम्प्लेक्स आ रहा है, और ये हमारे पास जो लाइक we के एलिमेंट है वो हमारे पास कहाँ से आ रहा है सुन, आर से आ रहा है, दैट्स व्हाट नहीं होगा। सुन ये हो जाएगा, ये हमारे पास Vector space नहीं होगा, सुन ये हो जाएगा और ये हमारे पास Vector space नहीं होगा, राइट। तो ये आपको समझने की जरूरत है। तो सुन मैं बताना चाहता हूँ इसका मतलब क्या है एग्जैक्टली कि अगर हमारे पास कोई भी फंक्शन है जो कि आई टू आर में जा रहा है और ये ओवर सी डिफाइंड, मतलब फील्ड जो है ओवर सी दे रखा है, तो उस वाले केस में ये नहीं होगा, राइट। अगर यहाँ पे ये जो एफ है ये क्यू है, यहाँ पे क्या है मतलब एफ अगर हमारे पास आई से क्यू जा रहा है, है ना, और ये ओवर आर डिफाइन है तो यार ये भी हमारे पास Vector space नहीं होगा। तो ये छोटी छोटी चीजें जो आपको समझने की जरूरत है। इसी टाइप से हमारे पास सीक्वेंस की बात करी जाती है तो यार सीक्वेंस के जो हमारे पास एलिमेंट आ रहे हैं वो अगर सी से आ रहे हैं और ये ओवर सी डिफाइन हो रहा है, मतलब फील्ड हमारे पास सी है, तो ये बन जाएगा। इसमें यहाँ पे ये भी बन जाएगा, ये नहीं बनेगा, है ना, क्योंकि एक्सटर्नल कंपोजिशन सेटिस्फाई नहीं होगा। इसमें ये बन जाएगा, ये नहीं बनेगा, ये नहीं बनेगा। तो इसको आपको समझने की जरूरत है, है ना, ये आपको ध्यान देने की जरूरत है। इसमें आगे बढ़ते हैं।
ये आ, कुछ कंसेप्ट मैंने समझाने की कोशिश करी, जो छोटे छोटे एग्जाम्पल है वो आपको थोड़ा समझने की जरूरत है कि कब हमारे पास Vector space होता है और कब नहीं होता है। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि Vector space की परिभाषा, इसके जो कंसेप्ट है, इस पर बेस्ड जो थ्योरम है, यार वो इस मैं सीरीज़ में नहीं ले रहा हूँ क्योंकि वो मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूँ, डबल बार पढ़ाने का कोई मतलब नहीं बनता है। पर जो स्टूडेंट इस टॉपिक को पहली बार समझ रहे हैं, यार आप IT पे जाके मेरे उन वीडियोज़ को देख सकते हैं जहाँ पर मैंने इन सभी चीज़ों को समझा रखा है। इसमें अगर आप मेरे पुरानी जो वीडियोज़ हैं इस टॉपिक पे आप देखना चाह रहे हैं तो यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। अगर आप CSIR NET GATE IIT JAM exam की तैयारी कर रहे हैं और अपनी शॉर्ट ट्रिक्स को बेहतर बनाना चाहते हैं तो यहाँ जाके आप मेरी वीडियोज़ को देख सकते हैं, यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.